मैं आज एक और अद्भुत बात कहता हूँ, गौतम राणे उस पर थोड़ा शोध करेंगे, फिर आगे हम लोग कभी चर्चा करेंगे। उत्तर प्रदेश में हर अब अब त्रिपाठी जी अब माफ करिएगा, हर नहीं नहीं अब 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 समय नहीं, अब समय नहीं, ना ना अब समय नहीं, अब समय नहीं, ना अब ना ठीक है, ठीक ठीक, अरे रुकिए भाई, राणे साहब उस पर शोध करेंगे।
एक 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 कमेंट सर, ढाई करोड़ को रोज़गार भी दिया इन्होंने, ढाई करोड़ को रोज़गार दिया, पंद्रह करोड़ को राशन दिया, ढाई करोड़ को रोज़गार दिया।
हर पार्टी का एक जातिगत झुकाव रहा, ठीक, कहो तो मैं दोहरा दूँ वरना सबको पता ही है, उत्तर प्रदेश की बात कर लूं, ठीक। अगर मायावती जी सारे दलितों को ऐसा कर गई होती कि उनको मुफ्त अनाज की जरूरत नहीं होती, वो खुद जिंदा रह लेते, तो उतना हिस्सा तो बचता, ठीक। या अखिल मुलायम सिंह जी अगर सारे पिछड़ों को इतना सशक्त बना गए होते तो वो भी बचते, मुसलमानों को भी बना गए होते तो बचते, भाजपा सारे राम भक्तों को उतना सशक्त बना गई होती तो फिर समाज में मुफ्त अनाज की जरूरत ही कहां पड़ती। और कांग्रेस ने सबको बना दिया होता सर्वधर्म समभाव के आधार पर, तो फिर मुफ्त अनाज की जरूरत तो आज नहीं पड़ती 2020-22 में। इस पर भी सोचिएगा। आपने अपने अपने जनाधार के साथ भी न्याय नहीं किया, इसका मतलब दोनों चीजें सत्य नहीं हो सकती। माफ करिएगा मुझको, दोनों चीजें सत्य नहीं हो सकती कि सब अच्छा भी हो गया और 80 करोड़ को अनाज भी देना पड़ा हमको। दोनों चीजें सत्य कैसे हो सकती हैं बताइए? मेरा पूरा घर अगर राशन के पर दुकान पर मिलने वाले शासकीय सहयोग से जो निशुल्क मिल रहा अनाज उस पर जिंदा रहा 19 महीने 20 महीने, तो मैं किस मुंह से दावा करूंगा कि मैं सशक्त हूं, मैं विकसित हूं, मैं सरसब्ज हूं? नहीं कह सकता ना गौतम राणे, नहीं कह सकता ना। वैसे ही फिर देश और प्रदेश कैसे कहे कि कोई रैदास जी की चिंतन का चिंतन यहां उठना यहां प्रासंगिक था, यहां प्रासंगिक था। 648 साल पहले वो संत क्या लिख गया, उस पर आज समय नहीं मिला, नहीं मैं बताता कि उन्होंने एक राज्य की कल्पना की संत रैदास ने। गौतम राणे के निगाह से जरूर गुजरा होगा बेगमपुरा शहर, उसमें उन्होंने बताया कि ऐसा शहर होगा जहां नागरिक पर कर नहीं लगे, हर तरह की स्वतंत्रता हासिल हो, ऊंच नीच का भेदभाव नहीं हो। 640 साल 45 साल पहले बोल रहा था वो संत। देखिए, समझिए तो समझ में आएगा।
क्या ये छोटी बात है? अलमा लाइब्रेरी की अलमारियाँ भरी है भरी है सरकारी योजनाओं और विकास की किताबों से। और ननकू और रज्जाक लाइन में लगा है पाँच किलो चावल के लिए। क्या कहें? मैं कांग्रेस को बरी नहीं कर सकता। मैं किसी पार्टी को बरी नहीं कर सकता जिसने भी इस देश पर शासन किया या उत्तर प्रदेश में शासन किया। बस जगदम्बिका पाल की ज़िम्मेदारी नहीं लगा सकता, वो बहत्तर घंटे में डिफंक्ट चीफ मिनिस्टर थे। बाकी तो सबकी ज़िम्मेदारी लगाऊँगा। चंद्रभानु गुप्ता कैसे बरी हो जाएँगे? चरण सिंह साहब कैसे बरी हो जाएँगे? विश्वनाथ प्रताप, गोविंद बल्लभ पंत से शुरू करिए और आज तक आइए। ये छोटी बात है क्या? ये कौन लोग हैं? इन तक विकास की रोशनी क्यों नहीं पहुँची? और ये इतने मज़बूत क्यों नहीं हो पाए कि इनको ज़िंदा रहने के लिए सरकार के अनाज की ज़रूरत नहीं पड़े? सरकार से और मदद की ज़रूरत तो पड़े, लेकिन रोटी के लिए सरकार से अनाज की ज़रूरत नहीं पड़ती। संख्या बहुत बड़ी है मित्र ये। ये आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसों ये राष्ट्र के विमर्श का विषय बनेगा। अस्सी करोड़ लोग, अस्सी करोड़, आधे से ज़्यादा हिंदुस्तान, आधे से ज़्यादा, और दो तिहाई उत्तर प्रदेश। यहाँ से चिंतन की धारा को बदलाव चाहिए। और वो बदलाव इससे नहीं आएगा कि कांग्रेस वाले भाजपा का, का कुर्ता खींचे और भाजपा वाले सपा का कुर्ता फाड़े, इससे कुछ नहीं हासिल होगा। सबके कुर्ते फट जाएँगे, फिर क्या होगा? उसे कुछ हासिल होना है नहीं ना। अपनी अपनी ज़िम्मेदारी स्वीकार करिए। मानिए कि ये सामूहिक असफलता है जिसने आज यहाँ लाके खड़ा कर दिया हमको। गौतम राणे गलत तो नहीं कह रहा, क्या कोई पार्टी इससे भरी हो सकती है क्या? जितने भी शासक रहे उन सबको नैतिक ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए, तब गरीब के हित की बात हो पाएगी, गरीब के हित का चिंतन हो पाएगा। मैं आज के इस पुण्य अवसर पर जब उस महान संत के आविर्भाव का प्राकट्योत्सव का दिन है ये संत रैदास का, तब एक बात कहूँगा, जो हुआ उसको हम अंडू नहीं कर सकते, ना आप कर सकते। आज ही ये शपथ ले ले कि इस चुनाव के गर्भ से जो सत्ता उपजे वो सुनिश्चित करे कि दोबारा कोई ऐसी परिस्थिति बने तो लोगों का जीवन बचाने के लिए और सब काम तो करना ज़रूरी हो। अनाज की समस्या तो नहीं आए कि मुफ़्त अनाज मिलेगा तो आदमी ज़िंदा रहेगा, और वो भी इतनी बड़ी तादाद में। टोटल आबादी का दस फ़ीसदी हो समझ आता है, पंद्रह फ़ीसदी हो समझ आता है। आधी आधी आबादी, देश आधा और उत्तर प्रदेश दो तिहाई। ये रास्ता ठीक नहीं, इस पर चिंतन करिए। यही चिंतन संत रविदास के चरणों में श्रद्धांजलि होगी इस देश की राजसत्ता की, इस देश के राजनीतिक वर्ग की।
AbUttarChahiyeWithAmitabhAgnihotri brought you by Kesari मरहम एवं तैलम, वर्षों से दर्द पे सबसे ज्यादा असरदार।